नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel winners education point पर। आज हम आपके लिए मुख्य परीक्षा का बहुत अच्छा कंटेंट लाए हैं, जो कि भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था पॉलिटी के notes लाए हैं, पेपर टू से संबंधित टॉपर्स notes हैं, हस्तलिखित हैं, टॉपर्स के द्वारा बनाए गए हैं। सर्वप्रथम अपने notes की विशेषता बतला देते हैं। उसके पहले आपको बता दें कि प्रारंभिक परीक्षा के पहले मुख्य परीक्षा की तैयारी करना अनिवार्य है। जिनका दो हज़ार बीस का प्री का रिजल्ट नहीं आया है वो भी मुख्य परीक्षा की तैयारी कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि यदि आपका लक्ष्य mppsc में अफसर बनने का है तो आपके लिए मुख्य परीक्षा को क्लियर करना अनिवार्य होता है। और साथ ही साथ जो दो हज़ार इक्कीस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मुख्य परीक्षा की तैयारी करना अनिवार्य है। और आप हमारे हस्तलिखित notes टॉपर्स के द्वारा जो लिख बनाए गए हैं उन्हें आप प्राप्त कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाकर Instamojo की लिंक से, नहीं तो आज ही आप हमारी प्रारंभिक परीक्षा आदि के notes ही परचेज कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो हमारे notes हैं वह मुख्य परीक्षा दो हज़ार बीस एवं इक्कीस के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। मेंस में आठ सौ पचास प्लस अंक स्कोर करने के लिए टॉपर्स द्वारा हस्तलिखित notes हैं। समझ विकसित करने वाले आदर्श उत्तर लिखने के अनुकूल चयनितों द्वारा तैयार संपूर्ण टू दी पॉइंट notes हैं। पढ़ो इनको notes जिन्होंने स्वयं मेहनत से सफलता प्राप्त की है। और हमारा कॉन्टैक्ट नंबर सत्तर सड़सठ बानवे चौंतीस दस, इस पर जाके भी आप हमारे प्राप्त कर सकते हैं notes. निर्देशक तत्वों का महत्व, तो इसमें हमारे आपको बिल्कुल एक्यूरेट notes प्राप्त होंगे। टू दी पॉइंट हम three marker, five marker, eleven marker प्रश्नों पर भी चर्चा करेंगे। तो निर्देशक तत्वों का महत्व में सर्वप्रथम है लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना निर्देशक तत्वों का प्रमुख महत्व है। आर्थिक व सामाजिक लोकतंत्र की स्थापना करना, सरकार के कर्तव्यों को बढ़ाने तथा पथ प्रदर्शक के रूप में भूमिका प्रदान करना निर्देशक तत्वों के महत्व के अंतर्गत आता है। इसके बाद जो है प्रमुख रूप से वह है कि दबाव समूह क्या कहलाते हैं। तो दबाव समूह के अंतर्गत प्रमुख प्रकार दिए गए हैं। छात्र संगठन जैसे एबीवीपी आदि छात्र संगठन है, संस्थात्मक संस्थात्मक दबाव, व्यवसायिक संघ भी होते हैं, प्रदर्शनकारी दबाव, उल्फा, कश्मीर लिबरेशन फंड, असमुदायात्मक धार्मिक जातिगत समूह भी दबाव समूह के अंतर्गत आते हैं। केंद्रीय सतर्कता आयोग से आप क्या समझते हैं? तो इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ चौंसठ में संथानम कमेटी की सिफारिश पर केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना की गई थी। कई बच्चों का प्रश्न रहता है कि पॉलिटी के प्रश्न कठिन रहते हैं, उनको याद करना कठिन रहता है, लेकिन यदि आप हमारे notes लेते हैं तो आपके लिए एकदम सरल हो जाएगा। और जो केंद्रीय सतर्कता आयोग एक संवैधानिक निकाय है, कार्यकाल इसका चार वर्ष से पैंसठ वर्ष की आयु तक रहता है। कार्य इसका भ्रष्टाचार संबंधी मामलों की जांच करना केंद्रीय सतर्कता आयोग का प्रमुख कार्य है। और वर्तमान सीबीसी प्रमुख इसके केंद्रीय सतर्कता आयोग के प्रमुख संजय कोठारी जी हैं। इसके पश्चात जो है नीति आयोग से आप क्या समझते हैं? तो नीति आयोग की स्थापना जनवरी दो हज़ार पंद्रह में की गई थी। योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई थी। सरकार के थिंक टैंक के रूप में कार्य करती है। अध्यक्ष इसके प्रधानमंत्री हैं। कार्य इसका पंद्रह ईयर का विजन होता है, सात साल का और तीन ईयर का एक्शन प्लान भी होता है। इस प्रकार से इसका कुल मिलाकर होता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के कार्य। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। कार्य है मानवाधिकारों के उल्लंघन की जांच करना, जेल और बंदी गृहों की स्थितियों की जांच सिफारिश, मानवाधिकार के क्षेत्र में शोध करना, प्रोत्साहित करना, इस क्षेत्र में लगे एनजीओ की सराहना व सहायता करना इसके प्रमुख कार्यों के अंतर्गत आता है। न्यायिक व्यवस्था की संरचना संरचनात्मक जो ढांचा है सबसे ऊपर सर्वोच्च न्यायालय जो कि अनुच्छेद एक सौ चौबीस एक सौ सैंतालीस के अंतर्गत है। उच्च न्यायालय का जो वर्णन है वह अनुच्छेद दो सौ चौदह से दो सौ इकतीस, अधीनस्थ न्यायालय अनुच्छेद दो सौ तैंतीस से दो सौ सैंतीस और इसके बाद जो आते हैं वह अन्य न्यायालय के अंतर्गत आते हैं। मोबाइल अदालत जो कि एक नया कॉन्सेप्ट आया है, रीचिंग द अनरीच्ड की अवधारणा पर आधारित है। भारत में सन 2007 में हरियाणा में प्रारंभ हुई है मोबाइल अदालत। उद्देश्य अदालत स्वयं जनता के पास पहुंचे, न्याय आपके द्वार, इसका एक प्रमुख नारा है। अतिरिक्त सिविल न्यायाधीश तथा सह अनुमंडल दंडाधिकारी के स्तर के न्यायाधीश अध्यक्ष के रूप में इसमें कार्य करते हैं। इसके बाद का जो प्रमुख किचन कैबिनेट, किचन कैबिनेट भी नया कॉन्सेप्ट है। औपचारिक रूप से निर्णय लेने वाली सर्वोच्च संस्था है। पंद्रह से बीस महत्वपूर्ण मंत्री इसमें सम्मिलित हैं। इसका प्रमुख प्रधानमंत्री होता है किचन कैबिनेट का। अनौपचारिक निकाय मंत्रियों के साथ साथ मित्र व परिवार के सदस्य भी शामिल। ब्रिटेन में प्रचलित अवधारणा है किचन कैबिनेट की। और साथ ही साथ आप हमारे मुख्य परीक्षा के नोट्स और भी समाजशास्त्र, लोक प्रशासन, मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासतें, राजनीतिक विचारक, भूगोल की आधुनिक तकनीक, भूगोल, मध्य प्रदेश विशेष पॉलिटी आदि के नोट्स परचेस कर सकते हैं। प्रारंभिक परीक्षा के नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo के लिंक से आप हमारे मुख्य परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा के आदि के नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। इसके बाद जो राज्यपाल के कार्य वगैरह भी यहाँ पर दिए गए हैं हमारी इस पीडीएफ में। वित्त पर संसद का नियंत्रण कैसे होता है, यह इलेवन मार्क का प्रश्न ऐसे भी हम ध्यान से देखते हैं। आज वित्तीय प्रशासन की सुव्यवस्था पर ही भारत के समस्त कल्याणकारी कार्यक्रम निर्भर हैं, अतः वित्तीय उपयोगिता का तार तार्किक होना आवश्यक है। यह तभी संभव है जब इस पर संसद का समुचित नियंत्रण हो। वित्तीय नियंत्रण एक तो होता है बाह्य नियंत्रण, दूसरा होता है आंतरिक नियंत्रण। प्रश्न है हमारा वित्त पर संसद का नियंत्रण कैसे होता है, तो इसको हम चार्ट के रूप में देखते हैं। वित्तीय नियंत्रण को सर्वप्रथम दो भागों में डिवाइड किया गया। पहला तो होता है बाह्य नियंत्रण, बाह्य वित्तीय, दूसरा होता है आंतरिक वित्तीय। तो बाह्य वित्तीय के अंतर्गत आता है संसदीय नियंत्रण और सीएजी। और तो जो संसदीय नियंत्रण को भी दो भागों में बांटा गया है, पहला है संसद द्वारा, दूसरा संसदीय समितियों द्वारा। संसदीय समितियों द्वारा को तीन भागों में बांटा गया है, लोक लेखा, प्राकलन, सार्वजनिक उपक्रम समिति। और जो आंतरिक वित्तीय है उसको वित्त मंत्रालय और अन्य मंत्रालयों द्वारा डिवाइड किया गया है। तो जो बाह्य वित्तीय को सर्वप्रथम संसदीय नियंत्रण और सीएजी द्वारा, दूसरा संसदीय नियंत्रण का जो विस्तार है वह संसद द्वारा, संसदीय समितियों द्वारा। संसदीय समितियों में आता है लोक लेखा और प्राकलन और सार्वजनिक उपक्रम समिति। आवश्यकता सार्वजनिक धन का दुरुपयोग रोकने हेतु ही वित्त पर संसद का नियंत्रण अनिवार्य है। आर्थिक विकास में भी उपयोगी है, कल्याणकारी कार्यक्रमों के उचित क्रियान्वयन में भी उपयोगी है, राष्ट्रहित व जनहित में आर्थिक नीतियों के निर्धारण में भी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करता है, इसलिए वित्त पर संसद का नियंत्रण उपयोगी है। भारतीय संविधान में निहित स्वतंत्रता के अधिकार के तहत छह स्वतंत्रताएं कौन कौन सी हैं, इसके बारे में भी आज हम जानेंगे, जो कि फाइव मार्कर में पूछा जा सकता है। अनुच्छेद 19 सभी नागरिकों को छह अधिकारों की गारंटी देता है। इनमें है प्रथम तो है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, हमें अपने विचारों को रखने की स्वतंत्रता है, वाक बोलने एवं अपने विचारों को रखने की स्वतंत्रता है, तो वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। दूसरा, शांतिपूर्वक एवं निरामुग्ध सम्मेलन का अधिकार भी हमें प्राप्त है, संघ बनाने का अधिकार भी हमें प्राप्त है। भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र आवास संचरण का अधिकार है। भारत के किसी भी राज्य में कोई भी नागरिक किसी से यह नहीं कह सकते कि तुम यहाँ क्यों आया आए, किसी भी क्षेत्र में जाने की अनुमति ना हो, तो सभी क्षेत्रों में जाने की अनुमति हो। भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र आवास संचरण का अधिकार है। भारत के किसी भी राज्य क्षेत्र में निवास करने का अधिकार है। भारत का नागरिक किसी भी राज्य में निवास कर सकता है। कोई भी वृत्ति, व्यापार या कारोबार करने का भी अधिकार प्राप्त है। इस प्रकार से वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्वक सम्मेलन का अधिकार, संघ बनाने का अधिकार, भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र आवास संचरण का अधिकार, भारत के किसी भी राज्य क्षेत्र में निवास करने का अधिकार, कोई भी वृत्ति, कोई भी कार्य, व्यापार या कारोबार करने का अधिकार। इस प्रकार से छह स्वतंत्रताएं प्रमुख रूप से प्राप्त हैं। इसके बाद का जो महत्वपूर्ण प्रश्न वह है, भारत में बाह्य सुरक्षा के मुद्दे। बाह्य खतरे से तात्पर्य है जब किसी राष्ट्र के विरुद्ध अन्य राष्ट्र या संगठन नकारात्मक कार्यवाही में बढ़ावा देते हैं, जिससे उस राष्ट्र की आर्थिक, सामाजिक व राजनीतिक स्थिरता के साथ साथ एकता व अखंडता को व्यापक तौर पर क्षतिग्रस्त करने का प्रयास किया जाता है, तब वह बाह्य सुरक्षा के अंतर्गत आता है, बाह्य खतरे के अंतर्गत आता है। बाह्य खतरे से तात्पर्य यहाँ पर हमने जाना, जब कोई अन्य राष्ट्र भारत की अखंडता, एकता को व्यापक तौर पर क्षतिग्रस्त करने का प्रयास करता है, तब वह खतरे के अंतर्गत आता है। खतरे को यहाँ पर प्रमुख रूप से दर्शाया गया है। पहला तो वैश्विक आतंकवाद, दूसरा सीमा पार आतंकवाद जिसको भारत अभी वर्तमान कंडीशन में भी देख ही रहा है, सीमा विवाद भी भारत सामना कर रहा है, नार्को आतंकवाद, और पांचवा है साइबर अटैक। इन प्रमुख प्रकार को हम आज के वर्तमान जीवन में दृष्टिगोचर भी हो रहा है। सीमा पार आतंकवाद की प्रमुख घटना है 2001 में जो संसद में हमला हुआ था, 2002 अक्षरधाम मंदिर में हमला हुआ था, 2008 में जो मुंबई ताज होटल में हमला हुआ था, 2016 में जोरी हमला हुआ था। यह सीमा पार आतंकवाद के अंतर्गत आता है। सीमा विवाद वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भारत चीन और भारत नेपाल और भारत पाकिस्तान का ये वर्तमान में सीमा विवाद चल रहा है। वैश्विक आतंकवाद प्रमुख संगठन है आईएसआईएस और अलकायदा, तालिबान, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के प्रमुख संघ हैं।
जो निरंतर भारत की अखंडता एवं संप्रभुता को तोड़ने का प्रयास कर रही हैं। साइबर आतंकवाद किसी कंप्यूटर वायरस या कंप्यूटर हमले की तुलना में आतंकी आतंकी साइबर हमला देश के अवस्थापना ढांचे को क्षति अथवा गंभीर आर्थिक हानि पहुंचाने के उद्देश्य से किया जाता है। और नार्को आतंकवाद जब नशीले पदार्थों की तस्करी व अवैध व्यापार से प्राप्त होने वाले धन आतंकी संगठनों के हाथ में पहुंच जाता है, तब यह नार्को आतंकवाद के रूप में जाना जाता है, जबकि नशीले पदार्थों की तस्करी व अवैध व्यापार से प्राप्त होने वाला धन आतंकी संगठनों के हाथ में पहुंच जाता है, तब यह नार्को आतंकवाद के रूप में जाना जाता है। इन चुनौतियों को वर्तमान सरकार के लिए गंभीर मुद्दा बना हुआ है, जिससे निपटना भारत की संप्रभुता सुरक्षा के लिए अत्यंत एवं नितांत आवश्यक है। यहाँ पर आप देखेंगे कि कैसे हमारी टीम के द्वारा व्यवस्थित आंसर और एक्यूरेट आंसर तैयार किए गए हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहेंगे। और इसमें आपको हमारे जो टॉपर्स टीम है उसके द्वारा जो नोट्स तैयार किए गए उसमें आपको कहीं भी कोई कमी नज़र नहीं आएगी। यदि आप हमारे नोट्स लेते हैं तो आपको बहुत निश्चित रूप से फ़ायदा मिलेगा। तो आज ही आप हमारे नोट्स परचेस करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स जाकर Instamojo की लिंक से आप हमारे मुख्य परीक्षा में नोट्स परचेस कर सकते हैं। भारतीय संविधान एवं राज व्यवस्था के साथ ही साथ अन्य विषयों के नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। हम आशा करते हैं आगे हमारे साथ यूँ जुड़े रहेंगे और आज ही आप हमारे नोट्स परचेस करें, अपनी तैयारी करते रहें।